हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel moms funway teaching में। आज की वीडियो में आपसे बात करूंगी अनुस्वार के बारे में। अनुस्वार अगर किसी शब्द में या किसी अक्षर में लगा है तो हम किस तरीके से उन अक्षरों को और शब्दों को पढ़ते हैं। अक्षर और शब्दों को पढ़ने के बाद मैं आपको वाक्यों को पढ़ना बताऊंगी। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल में आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो फ्रेंड्स, आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि अनुस्वार जो होता है वो होता क्या है। Hindi Varnmala में जो स्वर होता है, स्वर में अंग जो होता है, अंग को अनुस्वार कहते हैं। अंग को जब हम किसी व्यंजन के साथ लगाते हैं तो व्यंजन के ऊपर इस तरीके से एक डॉट रखते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख रहे होंगे, क के ऊपर है अंग की मात्रा, ख के ऊपर अनुस्वार लगा है, ग पे अनुस्वार लगा है, घ पे अनुस्वार। ऐसे ही हर एक वर्णों के साथ अनुस्वार की अनुस्वार जो है लगाया जाता है। जब हम अनुस्वार लगाते हैं तो कैसे पढ़ते हैं? कंग, खंग, गंग, घंग। ठीक है, ऐसे ही सभी वर्णों के साथ आपको प्रैक्टिस करनी है। इसके पहले मैंने वीडियो बनाया है जिसमें मैंने बताया है कि अनुस्वार वाले वर्णों को कैसे पढ़ते हैं और शब्दों को पढ़, कैसे पढ़ते हैं। आज की वीडियो हम लोग देखेंगे वाक्यों को पढ़ना। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो उसकी लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं या तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जा करके आप देख सकते हैं कि अनुस्वार के वर्णों को हम किस तरीके से पढ़ते हैं। आइए यहाँ पे हम आपको बताएंगे वाक्यों को पढ़ना। जैसे आप इस बुक में देख रहे होंगे, ये लिखा है प में अनुस्वार लगा हुआ है, तो हम प को कैसे पढ़ेंगे? पंख, ख, पंख। ठीक है, आइए यहाँ पे कुछ वाक्य देखते हैं। पंख, पंख, फैला ए फैलाए, आ या आया, हंस, ह में अंग की मात्रा लगी तो कैसे पढ़ा मैंने? हंस, हंस। उसने देखा देखा, आज आज, का, कंस, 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 मंदिर, मंदिर में, घंटा घंटा, यानी इसकी आवाज जो है आधे न की तरह आती है, घंटा। ब ज वा या बजवाया, चोटी चोटी, प र पर, झंडा झंडा, लहराया लहराया, जा न जान, ग या गया, स जब जब, सारा सारा, जंगल जंगल, शुरू शुरू, हुआ हुआ, जंगल जंगल का दंगल दंगल, बंदर बंदर, आया आया, चंदन चंदन, लाया लाया, लंगूर लंगूर ने भी शंख शंख बजाया बजाया, संग संग, हुआ हुआ, जब जब, जंगल जंगल, सारा सारा, एकता एकता, से कंस कंस, भी हारा हारा। आइए इसको हम लोग एक बार फिर से पढ़ने की कोशिश करते हैं। यह एक कविता है। पंख फैलाए आया हंस, उसने देखा आज का कंस, मंदिर में घंटा बजवाया, चोटी पर झंडा लहराया, जान गया जब सारा जंगल, शुरू हुआ जंगल का दंगल। बंदर आया चंदन लाया, लंगूर ने भी शंख बजाया, संग हुआ जब जंगल सारा, एकता से कंस भी हारा। इस तरीके से हम अंक की मात्रा यानी अनुस्वार वाले वर्णों को, शब्दों को और वाक्यों को पढ़ते हैं। आज की वीडियो में आपने सीखा कि अनुस्वार वाले वाक्यों को हम किस तरीके से पढ़ते हैं। अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अह, अह की मात्रा यानी कि यानी कि विसर्ग, जो अह होता है उसको हम विसर्ग बोलते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको विसर्ग लगे हुए वाक्यों को पढ़ना बताऊंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.